नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि किस प्रकार से आपके computer या laptop के साथ जुड़े हुए जो वाईफाई है उसका आप Password कैसे जान सकते हैं। क्योंकि क्या होता है कि कहीं भी इंस्टीट्यूट या किसी भी जगह पे आपको क्या है कोई सिस्टम प्रोवाइड कर दिया जाता है और आपको क्या होता है कि वहाँ का Password चाहिए होता है ताकि आप, आप अपने सिस्टम के साथ या किसी अदर laptop मोबाइल के साथ आप कनेक्ट कर सको, लेकिन वहाँ सिक्योरिटी पर्पज़ से आपको वो वाईफाई के Password नहीं प्रोवाइड किए जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि किसी भी laptop या के साथ जुड़े हुए जो वाईफाई हैं उसका आप Password कैसे पता कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका जो laptop है यहाँ पे उसके यहाँ पे जो आपका laptop है उसके desktop के नीचे आपको जो टास्क बार दिखाई देता है, यहाँ पे आपको सर्च करना है कंट्रोल पैनल, और कंट्रोल पैनल पे आपको क्या करना है, ओपन करना कर लेना है कंट्रोल पैनल को। अब यहाँ पे आपको सर्च करना है नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली एन प्रेस करना है ताकि वो हाईलाइट हो जाएगा। तो यहाँ पे ये देखिए हाईलाइट हो चुका है नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर। तो इसको क्या करना है, अपन को ओपन करना है। तो इसको मैं क्या कर लेता हूँ, ओपन कर लेता हूँ। अब अपने साथ जो भी जुड़ा हुआ नेटवर्क है वाईफाई, वो यहाँ पे Show हो जाएगा। तो इस पर क्या करना है, सिंपली एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का स्क्रीन Show होगी जहां पे आपको दिखाई देगा वायरलेस प्रॉपर्टीज। अब इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर मैं जैसे ही क्लिक करूंगा यहाँ पे नेक्स्ट स्क्रीन जो दिखाई देगी, यहाँ पे फर्स्ट दिखाई देगा आपको कनेक्शन, जो कि आपका जो वाईफाई जुड़ा हुआ है उसके बारे में आपको बताएगा। नेक्स्ट है सिक्योरिटी टैब, इस पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ये देखिए आपके नेटवर्क security key, यानी कि जो भी आपका Password है वो यहाँ पे है, क्या है यहाँ पे Show हो रहा है, यहाँ पे Show हो रहा है। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको जस्ट कुछ नहीं करना है। यहाँ पे Show करेक्टर के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो भी Password होगा वो यहाँ पे Show हो जाएगा। तो इस तरीके से आप किसी भी computer या laptop के साथ जो वाईफाई जुड़ा हुआ है तो उसका आप इस प्रकार से Password निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और साथ ही में ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलें। धन्यवाद दोस्तों।